हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Kooking Studio में। आज हम बनाएंगे काले वाले लंबे भरवा बैंगन की रेसिपी। बहुत ही आसानी से झटपट मैंने इसे बनाकर दिखाया है, तो वीडियो को आप इन तक ज़रूर देखें। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम ये काले वाले लंबे बैंगन लिए हैं। आज मैं इसे बताऊंगी कि आप किस तरह से इसे स्वादिष्ट भरवा बैंगन बनाकर तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले इन्हें अच्छे से धोकर तैयार कर लेना है। अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से एक बार इसे बना लेंगे तो हर बार इसे आप इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। एक कढ़ाई में आधा कप तेल को गरम कर लेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो इसमें आधी टीस्पून जीरा और तीन मीडियम साइज की प्याज इस तरह चॉप करके ऐड कर देंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, दो तीन मिनट इस तरह से इसे फ्राई कर लेंगे। तीन मिनट फ्राई करने के बाद वन एंड हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे भी दो मिनट फ्राई कर लेंगे। ये भरवा बैंगन इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं कि आप इसे गर्मा गर्म पूड़ी, पराठे, रोटी किसी के साथ भी सर्व करेंगे, सभी के साथ आपको ये बहुत ही अच्छे लगेंगे। तीन मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट भी इसमें ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक टमाटर के पेस्ट में अच्छे से तेल ना छूट जाए, तो इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दूसरी तरफ इसका मसाला बनाकर तैयार करेंगे। मसालों को दही में बनाकर तैयार करेंगे। दही में मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और आधी टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और एक टेबल स्पून भरकर इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधी टीस्पून इसमें सौंफ का पाउडर भी ऐड करेंगे और आधी टीस्पून से कम इसमें जीरे का पाउडर ऐड करेंगे। सारे मसालों को दही में अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लेंगे। दूसरी तरफ मैंने ये बैगन को भी इस तरह से बीच से कट करके तैयार कर लिया, तो इसी तरह से सारे बैगन कट करके तैयार कर लेंगे। टमाटर का पेस्ट भी मसालों के साथ अच्छे से फ्राई हो चुका, तो इस तरह से हम इसे दोबारा चलाएंगे। इसके बाद इसमें हमें ऐड कर देना है दही में तैयार किए हुए सारे मसाले का पेस्ट। दही में जो मसाले तैयार करते हैं उसका जो टेस्ट है भरवा बैंगन में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आधा कप पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। मसाले अच्छे से मिक्स करके कढ़ाई को कवर करेंगे और मसालों में तेल छूटने तक पकाएंगे। ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए मसाले काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। भरवा बैंगन की सब्जी बनाने के लिए आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब इस सब्जी को बनाएं तो मसालों की भुंजाई अच्छी करना है, तभी जो इसका टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। मसाले यहाँ पर काफ़ी अच्छे से भुंजकर तैयार हो चुके हैं। इसके बाद इसमें हम आधी टीस्पून से कम चाट मसाला पाउडर और आधा नींबू का रस इसमें निचोड़ कर ऐड कर देंगे। कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया ऐड करेंगे और मसालों में अच्छे से मिक्स करेंगे और मसालों को ठंडा होने के बाद इस तरह से हम बैंगन को भरकर तैयार कर लेंगे। मसाले अच्छे से ठंडे हो चुके तो इस तरह से हम स्टफिंग जो इसकी मसालों की फिल कर देंगे बैंगन में। अच्छे से दबाकर इसे हम भर देंगे। भरवा बैंगन बनाने के लिए सबसे मेन होता है इसका मसाला। ये जो मैंने मसाला बनाया है बहुत ही ज़्यादा चटकारेदार टेस्टी मसाला बनकर तैयार हुआ है। आप इससे हरे वाले बैंगन, सफ़ेद बैंगन या इस तरह के बैंगन आप भरकर बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से झटपट ये बनकर तैयार होंगे, वो भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब।
सारे बैंगन अच्छे से भरकर तैयार कर लिया। इसकी जो स्टफिंग है इस तरह से बैंगन के नीचे कर देंगे कढ़ाई में और आसानी से ये पक जाएंगे। तो इसमें वन इन हाफ कप मैं इसमें पानी भी ऐड कर रही हूँ। बैंगन को अच्छे से पकाना भी है तो इसमें पानी थोड़ा सा ऐड कर देंगे तो ये आसानी से अच्छे से पक जाएंगे। अब यहाँ पर हम कढ़ाई को ढककर कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे पंद्रह सोलह मिनट पकाएंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी और गाढ़ी ग्रेवी वाले ये भरवा बैंगन बनकर तैयार हुए हैं। आप इसे किसी को भी बनाकर खिलाएंगे फ्रेंड्स, सभी आपकी इस बैंगन की बहुत ही तारीफ करने वाले हैं। बिना कवर किए मैंने इसे दो मिनट और पका लिया। ये देखिए दो मिनट में काफ़ी अच्छी से गाढ़ी ग्रेवी वाले टेस्टी और चटकारेदार ये भरवा बैंगन बनकर तैयार हुआ है। इसके ऊपर थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के साथ भी सर्व करें, सभी के साथ आपको ये चटकारेदार बैंगन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। फ्रेंड, आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।